AWAAZ INDIA TV में आपका स्वागत। मैं हूं Aman Kamble. बात करते हैं थर्ड फ्रंट की। तीन स्टेट्स के जो इलेक्शन हैं, छत्तीसगढ़, राजस्थान और एमपी, उसके साथ में मिजोरम और तेलंगाना भी है, लेकिन तीन स्टेट्स जो है जहां बीएसपी का प्रेजेंस है सबसे ज़्यादा है। तो इन स्टेट्स, तीन स्टेट्स के इलेक्शन में कांग्रेस के साथ बीएसपी का अलायंस हो, इसलिए काफ़ी मशक्क़त हुई, काफ़ी ब्रेनस्टॉर्मिंग हुआ। कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं ने मायावती से मुलाकात की और कोशिश थी कि ये तीनों स्टेट्स में बीएसपी के साथ में विधानसभा इलेक्शन में अलायंस हो। लेकिन जिस तरह कांग्रेस का रवैया था, जो रवैया उन्होंने गुजरात में अपनाया, जो रवैया उन्होंने हिमाचल में अपनाया, जो रवैया उन्होंने कर्नाटक में अपनाया, तो कांग्रेस के रवैये के कारण जो है तीनों स्टेट में बीएसपी और कांग्रेस का अलायंस नहीं हो सका। मायावती चाहती थी कि एमपी में 50 सीटें मिले और 30 तक शायद अलायंस लॉक हुआ रहता। छत्तीसगढ़ में भी 15 सीटें बीएसपी को कॉन्टेस्ट करनी थी अलायंस में, और राजस्थान में भी समथिंग 15 से 20 सीटों तक अलायंस सीमित हुआ, अलायंस हो, होने की संभावना थी, लेकिन कांग्रेस ने इतनी सारी सीटें देने से मना किया। अब ये तीनों स्टेट्स जो है यहाँ पे बीएसपी का प्रेजेंस काफ़ी अच्छा है। छत्तीसगढ़ में तो एक एम एल ए है, एमपी में 4 एम एल ए है और राजस्थान में 3 एम एल ए है। और पिछले कुछ दिनों से जो है बीएसपी ने कंटिन्यू इन तीनों स्टेट्स में काम किया है, तो बीएसपी का जो ग्राफ है निरंतर बढ़ा है। कांग्रेस को हमेशा झटके लगे हैं। बीजेपी में सत्ता के, बीजेपी के सत्ता में आने के बाद बीजेपी ने कई दलों को, छोटे-मोटे दलों को गठबंधन में शामिल करके सत्ता हासिल की, चाहे वो स्टेट की सत्ता हो या चाहे केंद्र की सत्ता हो। लेकिन कांग्रेस अब भी यही समझती है कि वो अपने बलबूते पे बीजेपी को हराएंगे, जो वो नहीं कर सके, चाहे छत-, चाहे गुजरात हो चाहे कर्नाटक हो। कर्नाटक में भी जेडीएस और बीएसपी के अलायंस को मजबूरन उन्हें सपोर्ट देना पड़ा और कुमारस्वामी सीएम बने। अब ये तीन स्टेट्स के जो इलेक्शन है, जहाँ पे छत्तीसगढ़ और एमपी में 15 सालों से बीजेपी सत्ता में है और राजस्थान में पिछले 5 सालों से बीजेपी राज कर रही है। अब इन स्टेट्स में भी बीएसपी के साथ अलायंस बने, इसके लिए काफ़ी कोशिशें हुई, लेकिन वो बेकार रही, क्योंकि कांग्रेस नहीं चाहती कि अपने जो घटक दल है उन्हें अधिक सीटें दिए जाए। यही दिक्कत उनके साथ में तेलंगाना में हो रही है, क्योंकि तेलंगाना में उन्होंने टीडीपी के साथ अलायंस किया है, लेकिन टीडीपी के साथ भी उन्हें, अ, दिक्कतों का सामना हो रहा है। खैर, इन सब के बीच एक चर्चा राजनीतिक गलियारों में तेज है कि शायद कांग्रेस और बीजेपी के अलावा थर्ड फ्रंट बने, क्योंकि आज की कंडीशन में मायावती इस देश के बहुजनों की विशेषता एस सी वर्ग की सर्वमान्य नेता है और एक अनडाउटेड नेता है। और हर कोई चाहता है, हर क्षेत्रीय पार्टी चाहती है कि बीएसपी के साथ में अलायंस हो। कल गोहाना में इंडियन नेशनल लोकदल और बीएसपी के ज्वाइंट रैली हुई, जिसमें मायावती शामिल नहीं हुई, लेकिन ओम प्रकाश चौटाला ने ऐलान कर दिया कि हमारी पीएम कैंडिडेट जो है वो मायावती होगी। तो इस तरह अलग अलग क्षेत्रीय दल जो है मायावती के सपोर्ट में आए हैं। अखिलेश यादव, इन्होंने कहा है कि अगर एसपी बीएसपी अलायंस में सबसे अधिक सीटें जो है वो बीएसपी की होगी और हम लोग सपोर्ट करेंगे मायावती को पीएम पोस्ट के लिए। तो तकरीबन हर क्षेत्रीय पार्टी जो है आज बीएसपी का साथ पाना चाहती है। आरजेडी लालू यादव की जो पार्टी है उन्होंने मायावती को राज्यसभा सीट ऑफर की थी और तेजस्वी यादव चाहते हैं कि बिहार में मायावती के साथ में गठबंधन बने। झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा चाहता है कि बीएसपी के साथ में गठबंधन बने। झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता जो है हेमंत सोरेन वो मायावती से मिले। छत्तीसगढ़ में अजीत जोगी ऑलरेडी गठबंधन हो चुका है। शरद पवार जो है महाराष्ट्र से, वो भी मायावती से मिले थे। उन्होंने भी चाहा था कि बीएसपी के साथ में गठबंधन होना चाहिए क्षेत्रीय लेवल पे या फिर लोकसभा लेवल पे। उसके बाद हम जाते हैं राजस्थान में, तो राजस्थान के जो कुछ विधायक है बीजेपी के बागी विधायक और कुछ पार्टियां हैं वो भी चाहती है कि बीएसपी के साथ में गठबंधन हो। एमपी में गोंडवाना गणतंत्र पार्टी है, वो भी चाहती है कि बीएसपी के साथ में गठबंधन हो। कर्नाटक में तो जेडीएस ने कह दिया था कि अगर मायावती पीएम पोस्ट के लिए सबसे बेस्ट कैंडिडेट है और वो उन्हें सपोर्ट करेंगे। तो इस तरह से अलग अलग स्टेट्स में जो है वहाँ के जो रीजनल पार्टीज़ है वो मायावती को सपोर्ट करना चाहते हैं। तो इसके कारण जो है तीसरे मोर्चे की संभावना बनते दिखाई दे रही है। तीन स्टेट्स के इलेक्शन में क्या होता है इसके बाद हो सकता है कि कांग्रेस और बीजेपी से अलग हटके थर्ड फ्रंट बन जाए, ये संभावनाएं हैं। अभी इस पर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट किसी का नहीं आया है। हालांकि चौटाला ने ज़रूर कहा कि मायावती को पीएम पोस्ट के लिए सपोर्ट करेंगे और उनकी पीएम कैंडिडेट भी जो है मायावती होगी। तो इस तरह से हर क्षेत्रीय दल जो है हर स्टेट का, साउथ के कर्नाटक, तमिलनाडु और केरला अगर छोड़ दिया जाए तो तकरीबन सारे स्टेट्स में जो है वहाँ की जो रीजनल पार्टीज़ है वो चाहती है कि मायावती को पीएम कैंडिडेट घोषित करे। ममता बनर्जी और मायावती के बीच भी एक अच्छी केमिस्ट्री बनने की आसार है। हो सकता है कि वहाँ भी अलायंस हो जाए। तो हो सकता है शायद कि लोकसभा में शायद कांग्रेस के साथ न जाते हुए थर्ड फ्रंट अपना एक अलग मैनिफेस्टो के साथ में, अलग अपनी भूमिका के साथ में आ जाए। लेफ्ट पार्टीज़ का रुख क्या होता है इस पर भी काफ़ी बातें निर्भर रहती है, क्योंकि इसके पहले जो 2014 का इलेक्शन हुआ था उस वक्त, उसके पहले भी प्रकाश करात जो थे उस वक्त के सीपीएम के महासचिव थे, उन्होंने काफ़ी कोशिश की थी कि मायावती के नेतृत्व में एक थर्ड फ्रंट बन जाए और इसका असर जो है पूरे देश पे होगा, लेकिन मायावती ने उस समय बात नहीं मानी थी उनकी। लेकिन आज की जो कंडीशन है, आज का जो एक माहौल है, आज का जो एक राजनीतिक पर्सपेक्टिव है, उसमें जो है मायावती ने पहले से ही जो है अपने दरवाजे ओपन किए हैं, खुले किए हैं, सब जगह वो अलायंस में जारी है, चाहे हरियाणा हो, चाहे पंजाब हो, चाहे एमपी हो, छत्तीसगढ़ हो, राजस्थान हो, बिहार हो, चाहे कर्नाटक हो, चाहे महाराष्ट्र हो, जितने भी स्टेट्स हैं, हर स्टेट्स में मायावती चाहती है कि वहाँ की जो रीजनल पार्टीज़ हैं उनके साथ में अलायंस किया जाए विधानसभा लेवल तक। शायद हो सकता है कि ये पर्सपेक्टिव जो है लोकसभा के लेवल तक भी आ जाए, लेकिन इसके लिए हमें शायद इंतज़ार करना होगा लोक इस इन तीन स्टेट्स के इलेक्शन का, क्योंकि इन तीन स्टेट्स में क्या होता है, साथ ही साथ तेलंगाना का भी इलेक्शन है, मिजोरम का भी इलेक्शन है। अगर ये पाँचों स्टेट्स में जो है कांग्रेस सर्वाइव करते हैं, कांग्रेस फिर से बाउंस बैक करती है, तो शायद हो सकता है कि ये फ्रंट न बने और कांग्रेस के नेतृत्व में ही फ्रंट बने। लेकिन अगर इन पाँच स्टेट्स में कांग्रेस कहीं भी अगर चूक जाती है तो डेफिनेटली जो है एक थर्ड फ्रंट बनने की उम्मीद है। लेकिन बीएसपी के लिए भी काफ़ी टर्निंग पॉइंट है, टेस्टिंग पॉइंट है, क्योंकि बड़ी कोशिशों के बावजूद भी जो है बीएसपी ने बीएसपी ने अलायंस नहीं किया कांग्रेस के साथ में। बीएसपी ने माना कि हम लोग अपने ही बलबूते पे फिर से कॉन्टेस्ट करेंगे, हालांकि वो अलायंस करना चाहते हैं लेकिन रीजनल पार्टी के साथ में। अगर बीएसपी गलती से भी जो है इन तीनों स्टेट्स में बैक आती है या फिर उन्हें उम्मीद के वोट्स मुताबिक अगर वोट्स नहीं मिलते तो इसका असर जो है लोकसभा इलेक्शन पर भी होगा और यूपी के इलेक्शन पर भी होगा, क्योंकि बार्गेनिंग पावर जो है वो शायद कम हो सकती है। लेकिन जिस तरह से मायावती के तेवर है, जिस तरह से उनका विश्वास है, जिस तरह से उनका सोच है, जिस तरह के उन, उनका दूरदर्शिता है, उसे ज़रूर लगता है कि शायद इन तीनों स्टेट्स में जो है जहाँ पे बीएसपी का प्रेजेंस अच्छा है वहाँ पे बीएसपी सर्वाइव करेगी और अच्छे अच्छे नंबर्स के साथ में अपना प्रेजेंस दिखाएगी और शायद किंग मेकर बन सकती है, क्योंकि छत्तीसगढ़ में जो है 90 सीट्स ही है, वहाँ पे अजीत जोगी की पार्टी का भी एक अच्छा प्रभाव है, वहाँ पे दोनों मिलके अलायंस में गए हैं। हो सकता है कर्नाटक की तरह यहाँ भी कांग्रेस को मजबूर होना पड़े कि अजीत जोगी और बीएसपी के अलायंस को सपोर्ट करें। एमपी में अखिलेश, मायावती और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी, ये कुछ और कुछ अन्य दल है, ये लोग मिलकर अगर इलेक्शन कॉन्टेस्ट करते हैं जिसकी तैयारी चल रही है, तो यहाँ भी हो सकता है कि कांग्रेस को बहुमत के लिए इन पार्टी को सहारा लेना पड़ सकता है। राजस्थान में वैसे तो वन वन वे फाइट है, क्योंकि वहाँ ऐसा लग रहा है कि शायद कांग्रेस बहुमत के साथ में वापस आएगी, लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो वहाँ भी जो है जो बीजेपी के बागी विधायक है और जो कुछ रीजनल पार्टीज है इनके साथ बीएसपी अलायंस करने जा रही है, गठबंधन करने जा रही है। तो हो सकता है, जिसकी उम्मीद कम है, लेकिन हो सकता है कि राजस्थान में भी जो है बीएसपी और अन्य पार्टियों की सहायता लेनी होगी कांग्रेस को इलेक्शन के बाद में। तो देखते हैं कि इन तीनों स्टेट्स में और बाकी के दो स्टेट्स का नतीजा क्या होता है, क्योंकि तेलंगाना में भी जो है हो सकता है कि कांग्रेस फिर से सर्वाइव करे और फिर से सत्ता में वापस आए। लेकिन ये नतीजे हैं, केवल ये अंदाज़ है, केवल ये उम्मीदें हैं, लेकिन ये तीनों स्टेट्स, पांचों स्टेट्स जो है, पांचों स्टेट्स के जो नतीजे आते हैं, ये बहुत बड़ा असर करेगी लोकसभा इलेक्शंस के ऊपर, क्योंकि सबको पता है कि बीएस बीजेपी से काफ़ी लोग तंग आ चुके हैं, मोदी के विचारधारा से, मोदी के नीतियों से काफ़ी लोग तंग आ चुके हैं। बेरोज़गारी बढ़ी है, देश में हिंसा बढ़ी है, देश में जो है आपस में भेदभाव काफ़ी बढ़ा है, देश में जो है विचारधारा का संघर्ष काफ़ी बढ़ा है और आरएसएस और बीजेपी की सरकार हमेशा यही चाहती है कि देश में अमन चैन न होते हुए हमेशा हिंसा और एक भय का माहौल बने और इसी माहौल को दूर करने के लिए ये पांचों स्टेट्स के इलेक्शन काफ़ी मायने रखते हैं, काफ़ी इसका इम्पोर्टेंस है। और हम लोग भी यही चाहते हैं कि इन पांचों स्टेट्स के इलेक्शन में बीजेपी सत्ता से बाहर हो जाए और जो सेकुलर दल है, चाहे कांग्रेस हो, बीएसपी हो, चाहे अन्य दल हो, ये सत्ता में वापस आए। धन्यवाद।